अरे योगी जी, ये लुंगी बांध के इतनी दूर क्यों खड़े हो? अरे तुम भी अखिलेश के साथ मिलके ताकत लगवाओ, जब भी तो ये ट्रैक्टर बाहर निकलेगा। अरे भैया जल्दी नज़दीक आओ यार, अखिलेश में अकेले में इतनी ताकत कहाँ है जो ट्रैक्टर को निकलवा देंगे। अरे इनने तो अपनी ताकत वैसे ही ख़त्म कर ली, पता नहीं किसकी संगत में रहते हैं, आजकल गलत संगत में रहते हैं अखिलेश बाबू। जल्दी मिलकर जोर लगवाओ योगी जी।
अरे मोदी जी ये क्या है, हम तो तुमको बड़ा हैवी ड्राइवर समझते थे, लेकिन तुम तो बड़े कबाड़ी ड्राइवर निकले। अरे मोदी जी ये चौड़े में ट्रैक्टर फंसा दिया, लोग क्या कहेंगे कि मोदी से ट्रैक्टर नहीं चलता और मोदी जी देश चला रहे हैं। अरे भैया हमसे ना होता अब ये काम धक्का वक्के का, अखिलेश बाबू तुम्हें लगाओ धक्का। और मोदी जी मैं तो यही कहूँगा, इन सब बातों को छोड़ छाड़ के नेतागिरी ट्रैक्टर जमींदारे को छोड़ के अपना झोला उठा के निकल जाओ और सब बातों को मैं खुद संभाल लूँगा। अरे योगी जी ये लंबी लंबी छोड़ना बंद करिए और ट्रैक्टर में धक्का लगवाइए। अरे हम किसी के नौकर नहीं है जो यहाँ धक्का लगाते फिरें। अरे भैया हमारे पास भी बहुत काम है, वरना तो हम जा रहे हैं छोड़ के। हाँ, वो तो सबको पता है, जैसे यहाँ मोदी जी ने चौड़े में ट्रैक्टर फंसा दिया, ऐसे ही मोदी जी ने देश फंसा दिया चौड़े में। भैया इतना महंगा सिलेंडर कर दिया बारह सौ का, पेट्रोल डीजल इतना महंगा हो गया। अब बताओ हम करें तो करें क्या, जाएं तो जाएं कहाँ मोदी जी।
अरे मोदी जी ये ढोलक वोलक बजाने का काम शुरू कर दिया है क्या? अरे पूरे देश की तो बजा दी तुमने, अब ढोलक बजा के अब क्या करोगे?
अरे राहुल बाबा ये क्या बकवास करते रहते हो दिन भर कि मोदी जी ने ये कर दिया वो कर दिया। अरे मोदी जी ने देश संभाला है, देश संभालना कोई हल्का काम नहीं है। अरे तुम देख नहीं रहे हो जनता खुश नजर आ रही है मेरे राज में। अरे हर एक आदमी को यहाँ पाँच पाँच किलो राशन मिल रहा है और जनता उस पाँच किलो में खुश है। अरे महंगाई, बेरोजगारी, पेट्रोल डीजल इनसे कोई मतलब नहीं है। अरे जनता को पाँच किलो आटा तो मिल रहा है ना राहुल बाबा।
अरे बिल्कुल ठीक कह रहे हो मोदी जी।
बात तो सही है।
अरे मोदी जी ये राहुल बाबा तो यूं ही बकवास करते रहते हैं। अरे मोदी जी अगले प्रधानमंत्री भी तुम ही बनोगे, क्योंकि मोदी जी ये जनता कह रही है जब तक हमारे खाते में पंद्रह पंद्रह लाख नहीं आ जाते तब तक हम मोदी जी को ही प्रधानमंत्री बनाते रहेंगे।
अरे योगी जी वादा तो तुमने भी किया था यूपी चुनाव में कि किसानों के कर्जे माफ कर दूंगा, बिजली फ्री कर दूंगा, लेकिन अभी तक कर कुछ नहीं पाए हो। मुझे लग रहा है तुम भी मोदी जी के नक्शे कदम पर चल रहे हो भैया तेज फेंकने में।
अरे सब बातों को छोड़ो मोदी जी, योगी जी, अब की बार मुझे बनवा देना प्रधानमंत्री। मेरे पास ऐसी मशीन है, इधर से आलू डालो उधर से सोना निकलेगा। अरे अखिलेश ये तुम क्या कर रहे हो? अरे भाई तुम्हारे मजदूर नौकर चाकर कहाँ चले गए जो तुमको खुद अपना काम करना पड़ रहा है? अरे इतने बुरे दिन कब से आ गए अखिलेश बाबू तुम्हारे?
तुम्हारे।
अरे मोदी जी ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है। अरे मोदी जी तुम्हारे अच्छे दिनों के चक्कर में हमारे इतने बुरे दिन आ गए। अगर मोदी जी आपके अच्छे दिन ऐसे ही चलते रहे तो हमारे पास अब ये खेत भी नहीं बचने वाले। अरे मोदी जी ये तो बता दीजिए आपके सच में अच्छे दिन आने वाले हैं या नहीं आने वाले, या भैया इनसे भी बुरे दिन आने वाले हैं?
अरे अखिलेश, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे तुमको अच्छे दिन नजर नहीं आ रहे? अरे अपनी आंखों का इलाज करवाइए। अरे तुमको दिख नहीं रहा हमने अपने इन, इस देश की इकोनॉमी को कहां से कहां पहुंचा दिया और अंबानी अडानी को हमने कितना अमीर कर दिया। अरे हमने अमीरों को अमीर नहीं छोड़ा और गरीबों को गरीब नहीं छोड़ा। Oh, no! क्यों योगी जी, सही कहा ना मैंने?
वाह मोदी जी वाह। अरे मोदी जी बिल्कुल ठीक कहा तुमने। तुम्हारे इसी डायलॉग डिलीवरी की वजह से तो मैं तुम्हारा फैन हूँ मोदी जी। अरे अखिलेश बाबू सही कहा है मोदी जी ने, जरा अपनी आंखें उठाओ, कितना विकास कर दिया। और ये घर का काम है, अब देखो इतना विकास कर दिया कि अब मोदी जी के पास कोई काम नहीं बचा करवाने के लिए। इसलिए मैं और मोदी जी भी अपने ख-, खेतों में आ गए काम करने के लिए। अरे मोदी जी ईंट बनाने का काम क्यों करने लग गए तुम? अरे मोदी जी तुम बड़े-बड़े काम करो, ये छोटे काम करने के लिए हम ही बहुत हैं। अरे यार तुम ये काम करने लग जाओगे तो हमारा तो धंधा फेल हो जाएगा।
अरे अखिलेश, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? अरे ऐसे कैसे धंधा फेल हो जाएगा? अरे अब मोदी ने कदम रख दिया, अब तो ये धंधा आप ही दौड़ने लगेगा। अरे इंडिया में क्या चल रहा है आजकल? इंडिया में चल रहा है सिर्फ मोदी ब्रांड, अब ईंटों पे भी चलेगा मोदी ब्रांड, समझे अखिलेश ब्रो?
अरे वाह इंग्लिश, अरे मोदी जी तुम इंग्लिश भी बोलते हो? अरे मोदी जी हमने तो सुना है तुमने बचपन में चाय बेची थी, अभी इंग्लिश कहाँ से सीख गए तुम? और योगी जी तुम सुनाओ अपनी, तुम्हारा कैसा चल रहा है धंधा पानी? अरे अखिलेश हमारा ही तो धंधा चल रहा है असली। अरे देखो हमारी ईंटें एक नंबर होती हैं, तुम्हारी ईंटें दो नंबर होती हैं, और मोदी जी के ईंटों का तो कोई नंबर ही नहीं। इसलिए भैया हमारा धंधा है बढ़िया वाला, और मार्केट में अब आ गया नया ब्रांड, योगी ब्रांड, समझे अखिलेश बाबू? अरे योगी जी ये ब्रांड ब्रांड अपने पास रखो, हमसे अच्छी ईंटें नहीं बना सकते तुम। अरे तुम दो दिन से धंधे में आए हो भैया, हम बहुत दिनों से लगे हुए हैं इसी धंधे में, तुम्हें क्या पता, तुम बस ब्रांड के चक्कर में लगे हुए हो। लाओ इसी बात पे एक बीड़ी पिला दो मुझे।
अरे अखिलेश लीजिए पंद्रह लाख का चेक तुम्हारे लिए मोदी जी की तरफ से। तुम बड़े कहते थे ना कि पंद्रह लाख कब आएंगे, अरे ये पंद्रह लाख का चेक सिर्फ तुम्हारे लिए दिया गया है मोदी की तरफ से। अब तुम अपने भैंसों के तबेले में अब खूब सारी भैंसें बांधना, खूब सारी बकरियां, गाय सब कुछ बांधना, आराम से अपना काम करना। अब ये राजनीति छोड़ दो।
अरे मोदी जी ये चेक कहीं तुम्हारी फर्जी डिग्री की तरह फर्जी तो नहीं है? अरे भाई बड़ा फर्जीवाड़ा चल रहा है आजकल। अरे मोदी जी मुझे तुम्हारी बातों पर यकीन नहीं हो रहा, क्योंकि मोदी जी जो तुम कुछ कहते हो वो कर, करते तो बिल्कुल भी नहीं हो। क्यों योगी जी तुम ही बताओ, क्या मोदी जी की बातों पर यकीन किया जाए, क्या ये चेक लिया जाए? क्या लग रहा है योगी जी आपको? क्योंकि योगी जी आप तो वही करते हो जो कहते हैं।
अरे अखिलेश बाबू ये तुम कैसी बेकार की बातें कर रहे हो? अरे मोदी जी की बातों पे शक कर रहे हो? अरे मोदी जी तो एकदम सच्चे पक्के इंसान हैं। मोदी जी जो कहते हैं वही करते हैं। मोदी जी ने एक बार कहा था, भाई और बहनों अब की बार मोदी सरकार, तो मोदी सरकार बन गई।
अरे देखो भैया मुझे भी चाहिए पंद्रह लाख, क्योंकि मेरे पास भी गायों का तबेला है। ये देखिए मेरी गाय भूखी मर रही है, मेरा पजामा खा रही है।